अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद है आप लोगों का CRYPTO HUB की एक नई वीडियो में। आज हम एनालिसिस करने जा रहे हैं कि हमारी मार्केट को क्या हुआ, हमारी मार्केट ऐसा मूव क्यों कर रही है। तो अगर अभी हम डोमिनेंस का चार्ट देखें तो हमारी BTC की डोमिनेंस मुसलसल पंप कर रही है और उसका असर मतलब ये जो हमारी सपोर्ट रेजिस्टेंस कुछ बनी हुई थी उसके दरमियान से हम बिल्कुल ही बहुत तेज़ी से पंप कर गए। यानी जब हम सेवेंटी फोर थाउजेंड पे गए उससे ज़्यादा भी हमारे, जब उस वक्त में जो हमारी डोमिनेंस थी अभी उससे ज़्यादा भी पंप कर चुकी है। ठीक है जी, ये मैंने एनालिसिस अपने ग्रुप में शेयर कर दिया था कि हमारा डोमिनेंस का नेक्स्ट मूव ये हो सकता है।
और हमारा डोमिनेंस का नेक्स्ट मूव
वो हुआ भी, पर हम बहुत ज़्यादा तेज़ी से पंप कर गए। अब अगर हम इसको वीकली चार्ट पे देखें डोमिनेंस को अपनी, तो ये देखें, ये हमारे कुछ नेक्स्ट मतलब टेक्निकल लेवल से भी हमारे ऊपर ट्रेड कर रही है डोमिनेंस। तो अब ये डोमिनेंस जो है इसका कहाँ से हमें मतलब डोमिनेंस अगर बढ़ रही है तो हमें BTC की प्राइस में भी हाइक दिखना चाहिए, पर हमारी BTC की प्राइस मुसलसल ड्रॉप कर रही है और डोमिनेंस हमारी बढ़ रही है। अब इसके अगेंस्ट में मतलब ये अगर अब हमारी एक अगर ये देखें हम यहाँ से, ये चीज़ हमारी एक रेजिस्टेंस का काम कर रही है इस चार्ट के लिए। ठीक है जी, यानी अगर मैं शॉर्टली बताऊँ तो हमें हो सकता है यहाँ से डोमिनेंस में ड्रॉप भी दिखे। अब हम अगर टोटल मार्केट कैप की तरफ चलें तो हमारा टोटल मार्केट कैप बिल्कुल इसके अगेंस्ट, डोमिनेंस के अगेंस्ट बिल्कुल बहुत तेज़ी से गिर रहा है। यानी हमारी कोई सपोर्ट रेजिस्टेंस को उसने देखा ही नहीं है और गिरता चला जा रहा है। आप लोग देख सकते हैं हम कितना ड्रॉप ऑफ कर चुके हैं। यानी हमने जब अपना ऑल्ट का सीज़न स्टार्ट किया था उस वक्त में जो हमारी एक मार्केट कैप था उसके करीब करीब हमारा मार्केट कैप आ चुका है, विक्स लग चुकी हैं। तो अब मेरा मानना ऐसा है, मेरा मानना ऐसा है कि जब हमारी डोमिनेंस BTC की डोमिनेंस ड्रॉप करे तो BTC की प्राइस ड्रॉप भी करे और जितना पैसा BTC की डोमिनेंस से निकलेगा वो सारा हमारा ऑल्ट्स में चला जाए। ये हमारी टोटल, ये जो अभी मैंने आपको ये एक दिखाई है, मार्कआउट करी है सारी, हाईलाइट करी है, ये सारी हमारी वो है जिसमें हमने ऑल्ट, हमारे ऑल्ट्स ने परफॉर्म किया है, हमारा ऑल्ट सीज़न चल रहा था। तो अब जिस तरीके से हाल्विंग भी करीब करीब आ रही है तो हमारी BTC की एक, आप इसको प्री डम भी कह सकते हैं कि जितने रिटेलर्स मार्केट में थे उनको लिक्विडेट कर दिया गया, लॉन्ग किया उनको निकाल दिया गया और अब इसमें मतलब एक अच्छी मतलब लीगल मूव होगी नेक्स्ट, हम ये भी कह सकते हैं इसको। और एक अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी भी हमारे पास है स्पॉट की, फ्यूचर की, दोनों की। अब हम बढ़ते हैं टोटल थ्री मार्केट कैप की तरफ, तो उसमें भी हमें सेम ड्रॉप देखने को मिल रहा है और बहुत ज़्यादा देखने को मिला है। यानी कहाँ से हम कहाँ आ चुके हैं आप लोग ये देख सकते हैं, कहाँ से कहाँ। जबकि ये वाली एक जो हमारी सपोर्ट थी इससे हमने दो से तीन बार सपोर्ट ली, पर इस बार हम सपोर्ट ना ले सके और उसी रेंज में आ गए जहाँ से हमारा सीज़न स्टार्ट हुआ था ऑल्ट्स का। तो अब हमारे पास नेक्स्ट मूव क्या बनते हैं, वो नेक्स्ट मूव यही बनता है कि हमारी डोमिनेंस ड्रॉप कर जाए और सारा पैसा जितना हमारा BTC की डोमिनेंस में है वो निकल के हमारी टोटल मार्केट कैप की तरफ आ जाए। अब हम चलते हैं BTC के चार्ट की तरफ। तो ये जो हमारी एक वीकेंड लिक्विडिटीज़ लिक्विडिटीज़ पड़ी थी, इस पर हम BTC ने बहुत टाइम तक सपोर्ट बनाया इसको। यानी अगर आप ये देखेंगे ना, ये चीज़ ये चीज़ देखें तो इसको BTC ने एक बार ऐसा सपोर्ट यूज़ करा है।
ठीक है जी। उससे ऊपर वाली वीकेंड लिक्विडिटी ये जो है, इस पर भी इसने एक बहुत हद तक सपोर्ट के लिए यूज़ किया। पर अभी हमने एक एसएफपी उठाई है जो कि ये सिक्सटी थाउज़ेंड वाली थी। अब सेकंड एसएफपी कहाँ पड़ी है? इसकी फिफ्टी नाइन थाउज़ेंड में पड़ी है। पर उसको इसने नहीं पिक किया, पर इसने फिफ्टी एट वाली जो इसकी सिक्सटी थाउज़ेंड वाली एसएफपी थी, उसको पिक कर लिया। तो यानी हमें सिक्सटी थाउज़ेंड से एक लॉन्ग की ट्रेड मिली है और बहुत क्विक रिकवरी हुई है वहाँ से। तो अब मेरा मानना यही है कि हमारी प्राइस डोमिनेंस को यहीं पे आके थोड़ा सा रुकना चाहिए और हमारी बीटीसी की प्राइस को डम कर जाना पंप कर जाना चाहिए अगर हमें दोबारा से एक नया हाई बनाना है। और हमें कब हम जाके अच्छा मूव होंगे बीटीसी में तो जब हम सिक्सटी सेवन थाउज़ेंड की रेंज से ऊपर निकल जाएँगे। यानी इन लिक्विडिटीज़ ये जो हमारी पहली वीकेंड लिक्विडिटी है, इससे ऊपर जाके हम इसको एज अ सपोर्ट यूज़ करें। और सिक्सटी सेवन थाउज़ेंड की रेंज हमारे लिए sixty seven thousand seven hundred की वाली रेंज हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगी, क्योंकि उधर एक वी वैप आ रही है जिससे हम बहुत बार रिजेक्शन भी ले चुके हैं फोर आवर टाइम फ्रेम पे। अब अगर हम बीटीसी को देखते हैं डे फ्रेम पर तो ये हमारे पास कुछ सपोर्ट बनती हैं। पहली एक रेजिस्टेंस हमारी ऊपर लेवल पे पड़ी हुई है सेवेंटी फोर वाले, वहाँ से हमने रिजेक्शन लिया सेम कैंडल्स और फिर उसके बाद ये हमारी एक नीचे वाली बनती है। अब अगर यहाँ से हम वी वेप लगाना चाहें वी वेप से हम देखना चाहें सॉरी ये मुझसे टूल दूसरा यूज़ हो गया। वी वेप अगर हम लगा के यहाँ से चेक करें ना तो हमारी ये वी वेप सेम रेंज में आती है sixty seven thousand seven hundred वाली। यानी जो फोर आवर पे हमें इंडिकेट इंडिकेशन आ रही है, वही इंडिकेशन हमें इस टाइम फ्रेम पे भी आ रही है। और एक अगर वी वेप हम बिल्कुल थर्टी सेवन थाउज़ेंड से लें तो उस वी वेप को इसने पिक किया है। उस वी वेप को उसने आराम से इसने पिक किया और ये ऊपर जाके रिकवरी कर चुका है। तो अब मेरा मानना यही है कि हमारा नेक्स्ट मूव वही होना चाहिए। अब अगर हम और नीचे रेंज से लेते हैं तो वही वो वी वेप बहुत नीचे आ रहा है। और मुझे यही लगता है ये वी वेप जब ही पिक होंगे जब हमारा आ, मतलब एक बुल रन सीज़न ख़त्म हो जाएगा। अभी तक हम बुलिश हैं बीटीसी पे। हम बीटीसी पे बेरिश उसी सूरत में होंगे हम जब पचास हज़ार से नीचे ट्रेड करें जाके। और अब अगर हम देखना चाहें ना इसको वॉल्यूम रेंज के हवाले से तो ये हमारी वॉल्यूम रेंज बनती है। इस रेंज वी एल को हमें क्लेम कर लेना चाहिए तो हमारे लिए बेहतरीन हो जाए। अदरवाइज़ अगर हम नहीं कर पाते इसको क्लेम तो हमारे लिए एक मसले का बायस बन जाएगा, क्योंकि हमारा बीटीसी पंप नहीं कर पाएगा जब तक हम अपनी इस वॉल्यूम रेंज को, इस वॉल्यूम रेंज को हम कवर नहीं कर लेते, इससे ऊपर जाके ट्रेड करना शुरू नहीं कर देते। अब अगर हम डोमिनेंस पे सपोर्ट रेजिस्टेंस बनाना चाहें ना तो एक सपोर्ट मुझे ये दिखती है जो मैंने एक मार्क आउट किया है, इसको मैं हाईलाइट कर देता हूँ। एक ये दिखती है मुझे और दूसरी अगर मुझे दिखती है वो ये लेवल दिखता है, जो कि हमारे लिए पहले रेजिस्टेंस का काम कर चुका है। मुझे यही दो लेवल दिखते हैं कि इनके दरमियान आके हमारी डोमिनेंस अगर गिरती भी हमारी डोमिनेंस क्योंकि गिरनी है तो इन लेवल्स पे आके रुक जाएगी, इस इन लेवल से ज़्यादा नहीं गिरेगी। अब अगर हम अपने लिक्विडेशन हिट में देखें थ्री मंथ्स का, वन मंथ का, तो उसमें हम अगर देखना चाहें कि हमारी लिक्विडिटीज़ कहाँ पड़ी हैं, तो ये लिक्विडिटीज़ हमारी पड़ी हैं तो हमारी हाईली लिक्विडिटी जो पड़ी हुई है वो पड़ी हुई है सेवेंटी वन थाउज़ेंड की रेंज में। Seventy one thousand six hundred की रेंज में वन पॉइंट थर्टी बिलियन की लिक्विडिटी पड़ी है हमारी लॉन्ग की। ठीक है, इसके अलावा कुछ लिक्विडिटीज़ ऐसी भी हैं, ये सिर्फ एग्रीगेटेड चार्ट होता है, इसमें कोई एक एक्यूरेसी नहीं होती है, बस एक आइडिया होता है। तो ये वो लिक्विडिटीज़ पड़ी हैं और हमारी जो एक मेन लिक्विडिटीज़ पड़ी थी डाउनवर्ड की वो उठ चुकी हैं। जैसा कि आप लोग देखेंगे हमारे पास डाउनवर्ड में इतनी लिक्विडिटीज़ नहीं है जितनी हमारी हाई मतलब एक अप साइड लिक्विडिटीज़ पड़ी हैं। तो अब जो मुझे BTC का नेक्स्ट मूव दिखता है वो यही दिखता है कि यहाँ से अगर हम देखना चाहेंगे तो इस रेंज से हमें ये वाली रेंज, ये 58 वाली पहली पहली रेंज हमारी 58 के बनती है, यानी हमें यहाँ से ड्रॉप ऑफ करके 58 पे जाना चाहिए, 58 वाला एस एफ पी उठाना चाहिए, 59 58 वाला, फिर हमें पंप कर जाना चाहिए। और दूसरा जो मुझे लगता है, दूसरा सिनेरियो मुझे प्ले आउट दिखता है, वो यहीं से हमें ये जो हमारी रेंज है, रेंज वी ए एल, इसको हमें क्लेम करना चाहिए और यहाँ से हमें पंप कर जाना चाहिए। ये 60 मतलब ये जो 61 वाला एस एफ पी है ना हमारा, मैं इसको मैसेज से दिख रहा होगा, इसको अगेन आप लोगों को चैटिंग करके दिखा दूँ। तो यहाँ से हमें अपनी ये वाली जो वीकेंड लिक्विडिटी है इसको, इसके दरमियान और रेंज वी ए एल के दरमियान हमें थोड़ी देर साइडवेज होना चाहिए। साइडवेज होने के बाद यानी हफ-, हफ्ता डेढ़ के बाद हमें अपना ऑल टाइम हाई लगाने जाना चाहिए, जब हमारे लिए लेजिट हो जाएगा। अच्छा, ये जो रेंज वी ए एल आ रही है आपकी एक सेवेंटी थाउजेंड की रेंज में, इससे भी हमें कुछ रिजेक्शन लेनी चाहिए, फिर हमें एक लो बनानी चाहिए, मेजर लो, फिर हमें एक हाई बनानी चाहना चाहिए। तो यही सिनेरियो है। मिलता है आप लोगों से किसी नई वीडियो के साथ, नए एनालिसिस के साथ। जब तक चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लिंक आपको ग्रुप के व्हाट्सएप में डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो अस्सलाम वालेकुम।